करेरा नगर हिंदू मुस्लिम एक्ता के लिए जाना जाता है यहां हिंदू मुस्लिमों में ऐसी एक्ता है कि हिंदू का कोई बित्वार होता है तो मुस्लिम समाज इस त्योहार में शामिल होते हैं और मुस्लिमों का कोई बित्वार होता है तो हिंदू समाज उसमें अपनी भ पड़े खेलाकर सभी का स्वागत किया और इद की शुब कामनाईदी कारिक्रम का संचालन सती श्रिवास्तव आभार असलम खान चीकु भाई ने किया देखिए लोगों ने इद अक्षित रुतिया और पर्शुराम जैनती के उपलक्ष में बधाई देती हुए क्या कहा करद सब्सक्राइब के गुलावी गुलाब का फूल रहेगा तो बाख सुंदर नहीं दिखाएगा उसमें अगर गयने के फूल और तरह तरह के फूल में तो बाख बाग रहता है उसी परकार हमारे हंदुस्तान में हिंदू मिस्लिम से किसाई आपस में मिंजल कर रहते हैं मेरा आप सब लोगों ने बड़ी देर से सभी लोगों की बाते सुनी है यह कि आप सब लोगों से निवेदन है कि मौपत जो आज नपरत को नपरत से नहीं बदी की मौपत से जीता जा सकता है आज इस विजह में जो नई शुरूआत होई है वो भी बहुत मैंत्मून है सभी को अक्षेत तिया की सब काम लाएं देती हूं और आदर्मी अमजले आलम जी मुझसे मैं जब आई थी तो कह रहा है दे बोले बेटा मैं पिच्यासी साल का हो गया तो मैंने का अंकल जी आपको अभी कम से कम सो साल जीना है और अभी आपका कुछ नहीं बिगड़ा हम लोगों बारवाद नमन करती हूं खुदा का हुकम है कि आप बराबर लगातार एक महिने के रोजे रखते हूं रोजे हर मजब और हर कहजीब का आदमी रखता है कोई प्रत के नाम से पुकारता है कोई फास्त के नाम से पुकारता है कोई निजला के नाम से कहता है लेकिन रोजे हर एक लोग रखते हैं तो ये एक ऐसा मिशाली होगा है कि दुन्या एक्राम में चुबह चाम के लेके चुबह से लेके चाम तक भूजा रखा जाता है और मुटाबाद तुरे एक महिने कित्रे नी है ये महिनों जिश्वा इस समय एक करेरा की यवाम इस करेरा की जंता जो गाम नम्मी का जिनूश निक मश्लिम माईश इस व्इद्मिलन का कारिकरम असाठ में बचात है ये मिसाल और एक्ता ये दुनिया को एक शंदेश है कि हमें किस प्रकार इस देश को आगे ले जाना है हमें हमारे देश को पीछे करना है आप सिवारे के साथ ए उस ईसवर क्यों जो संदेश को मानना है जि इसानियत के लिए ही हमें काम करना है।